बगैर हेलमेट वाहन चला रही यूवक की सड़क दुरगटना में मौत दो लोग घायल कोशामबी जिले में एक यूवक को बगैर हेलमेट बाइक चलाना महंगा पड़ गया यूवक की नैशनल हाईवे पर हुए सड़क हाथसे में मौत हो गई वहीं दो अन्य गंभी रूप से घायल हो गए हैं सड़क हाथसे की सूचना पर मौके पर पहुँची पुलिस ने दोनों घायलों को जिला स्पताल में भरती कराया है वहीं पुलिस ने मृतक के शब को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए भेज दिया है घटना कोखराज थानक शेतर के नैशनल हाईवे पर मितवापूर गाउं स्थित पेट्रोल पंप के पास की है जहां पुरा मुफती थानक शेतर के काजीपूर निवासी आकाश अपने साथी दीपू के साथ मुरत गंज बजार आया हुआ था बादार से सामान लेने के बाद घर वापस लोटते समय जैसे ही बाइक मितवापूर गाउं के पास पहूंची तो गाउं की तरफ से आ रहे बाइक सवार मोहमद शपन की आकाश के बाइक में टकरागई बाइक की भिलंत में आकाश डिवाइडर से टकरा गया सर पर हेलमेट ना होने की वजह से उसके सर पर गंभीर चोटे आई जिसे आकाश की मौके पर ही मौत हो गई वहीं दीपू और मुहमत चपन गंभीर रूप से घायल हो गये सड़काशे की सूचना ग्रामिनों ने कोखराज पुलिस को दी मौके पर पहुंची कोखराज पुलिस ने घायलों को 180 एमबुलेंस के माध्यम से जिला ताल मंजयनपुर में भरती कराया जहां घायलों का इलाज किया जा रहा है वहीं कोकराज पुलिस ने मृतक आकाश के शब को कबजे में रेकर पोस्टमाटम के लिए भेज दिया है सड़क हाथसे में आकाश की मौत की सूचना मिलने पर परीजनों में कोहराम मच गया कि अधाना कोकराज में आज दो मोटर साइक्टियों में गुए इसमें एक आदमे की मित्तु हो गई और एक व्यक्ति को गंभी रूप से घाया दे और दो व्यक्तियों को रिपर कर दिया गया है उनका इलाज कराया जा रहा है इसमें इनकी पहचान कर आवशक कर वहीए